तो दोस्तों, आज Nepal ने Qatar को हरा दिया और Deependra Airee ने छह छक्के मार के एक ओवर में Yubaraj Singh की बराबरी कर ली, या कहें Yubaraj Singh का रिकॉर्ड तोड़ दिया। वीडियो के बाद में इराक और इजराइल वार पर भी बात करेंगे, क्योंकि ये वार शुरू हो सकती है। थोड़ा मैच की बात कर लेते हैं, उसके बाद इराक ईरान और इजराइल वार के बारे में बात होगी। तो जो Deependra Airee ने आज पारी खेली वो बहुत जबरदस्त खेली। क्या हुआ, 210 रन बनाए Nepal ने, ठीक, सात विकेट के नुकसान पर 20 ओवर में। जवाब में Qatar की टीम 178 रन बना पाई 20 ओवर में 9 विकेट के नुकसान पे। कह सकते हैं Qatar बुरी कदर हार गया ये मैच। आज सबसे अच्छी पारी मिली आपको देखने के लिए Deependra Airee की। इक्कीसवीं बॉल में दोस्तों चौसठ रन बना दिए Deependra Airee ने। बड़ी जबरदस्त पारी थी वो जो खेली। 21 बॉल में चौसठ रन और नॉट आउट रहे। कुशल भुर्तेल ने 12 रन बनाए, शेख ने बावन रन बनाए, बढ़िया पारी खेली। पौडेल 18 रन, कौशल मल 18 बॉल में 35 रन, <clears throat> ये भी बढ़िया पारी रही। और जोरा सात रन, गुलशन झा पांच रन, विवेक यादव पांच रन। तो इस प्रकार Nepal ने सात विकेट के नुकसान पे 210 रन बनाए, माने बहुत बढ़िया स्कोर किया आज Nepal ने। और 32 रन से Nepal इस मैच को जीत भी लिया और सारे विकेट भी ले लिए Qatar के। तो इसे कहते हैं बुरी कदर हराना। आप लोग कहते हैं Deependra Airee टाइगर है, कभी-कभी लगता है कि Deependra Airee सच में टाइगर है। Qatar के बैट्समैन कुछ खास नहीं कर पाए। खान जो है, के खान तेरह रन बनाए और अरशद एक रन बनाया, तनवीर तिरसठ रन, बढ़िया रन बनाए तनवीर ने। तैतीस बॉल में तिरसठ रन बना दिए तनवीर ने, ठीक है। बाकी कोई दो पे आउट, कोई चार पे, कोई बारह पे, अठारह पे, ऐसे ही। एच राठौर बनाए बस, राठौर जो है बाईस रन, ठीक है, और ए मिर्जा उन्नीस रन। बाकी वही दो चार पांच रनों पे Qatar की टीम सिमट गई। मतलब कह सकते हैं कि आज का मैच बहुत बेहतरीन तरीके से Nepal ने खेला है। वो एक सोलह ओवर में 140 रन बने थे, लास्ट की 24 बॉल में 70 रन बना दिए Nepal ने, 24 बॉल में लास्ट की, यानी बहुत बढ़िया पारी जिसे कह सकते हैं। चलिए, ये मैच Nepal जीत गया, ठीक, और बहुत अच्छा जीता, जिसे कहते हैं बहुत बढ़िया खेल कर जीता है। अब बात करते हैं ईरान इजराइल वार की। इजराइल ने अपने 100 सुसाइड बमर ड्रोन तैयार करके रख रखे हैं इजराइल के ऊपर अटैक करने के लिए, और 12 हैवी मिसाइलें ईरान ने तैयार कर दी है इजराइल पे अटैक करने के लिए। देखिए, इजराइल तब तक, इजराइल पर तब तक ईरान अटैक नहीं करेगा जब तक ईरान को पूरा भरोसा नहीं हो जाता कि चीन और रूस ईरान का साथ दे रहे हैं। जिस दिन ईरान को भरोसा हो जाएगा कि चीन और रूस इजराइल से वार लड़ने में मेरी मदद करेंगे, उसी दिन ईरान इजराइल के ऊपर अटैक करेगा। क्योंकि ईरान यदि अकेला होता है तो वो इजराइल को नहीं हरा पाएगा। हालाँकि इजराइल बीस हज़ार स्क्वायर किलोमीटर की एक जगह है और ईरान 16 लाख स्क्वायर किलोमीटर की, फिर भी इजराइल ही भारी है ईरान के ऊपर। ईरान भी काफ़ी ताकतवर देश है, यानी बहुत ताकतवर देश है ईरान, फिर भी ईरान इजराइल को नहीं हरा पाता है। और इजराइल क्या करता है कि बार बार ईरान के ऊपर अटैक करता रहता है पिछले दस सालों से। कभी ईरान के कमांडरों को मार देता है, कभी जो उसके परमाणु ठिकाने उन पे अटैक कर देता है इजराइल। और ईरान चुपचाप इजराइल का अत्याचार सह रहा है। हालाँकि इसे अत्याचार भी नहीं कह सकते क्योंकि ईरान एटम बम बनाना चाहता है। और आप जानते हैं कि अगर किसी मुस्लिम देश के पास एटम बम होगा तो वो क्या कर सकता है, वो कहीं पर भी फेंक सकता है। भारत चाइना जैसा या अमेरिका जैसा या ब्रिटेन फ्रांस जैसा जिम्मेदार देश नहीं होते हैं मुस्लिम देश। पाकिस्तान का एग्जाम्पल आपने देख ही लिया होगा, वो बार बार एटम बम की धमकी भारत को देता रहता है। यानी तानाशाह तानाशाही जहाँ पर है उन देशों के पास एटम बम नहीं होना चाहिए, जैसे नॉर्थ कोरिया, क्योंकि ये कंफर्म है एटमिक वार अमेरिका ब्रिटेन ये कभी शुरू नहीं करेंगे, क्योंकि ये परंपरागत तरीके से लड़ने में माहिर हैं, यानी ये लड़ सकते हैं लंबी लड़ाई बिना परमाणु बम के। लेकिन रूस लंबी लड़ाई नहीं लड़ सकता। रूस के पास में एक ही चारा है, क्या? एटम बम से लड़ाई करने का, बस। अगर कहेंगे कि पूरे नाटो के साथ रूस भिड़ जाए तो ये संभव नहीं है, क्योंकि नाटो की इकोनॉमी बहुत ज्यादा है, 20 ट्रिलियन डॉलर है और रूस की 2 ट्रिलियन डॉलर। पैसा भी तो चाहिए लंबी लड़ाई करने के लिए, इसलिए सबसे अच्छा उपाय है एटमिक वार। तो एटमिक वार शुरू कर सकते हैं रूस और नॉर्थ कोरिया। चाइना नहीं करने वाला एटमिक वार, कभी भी शुरू नहीं करेगा, क्योंकि चाइना की इकोनॉमी टिकी है व्यापार, यानी रोजमर्रा की वस्तुएँ जो है उनको सप्लाई करने पे। एटमिक वार हो जाएगी तो चाइना की इकोनॉमी खत्म हो जाएगी। दूसरा, चाइना ईरान का साथ भी नहीं देगा, क्योंकि चाइना तीन ट्रिलियन डॉलर का सामान बेचता है, जिसमें 22 ट्रिलियन डॉलर का सामान अमेरिका और उसके सहयोगी देश खरीदते हैं चाइना से, जैसे Europe, America, South Korea, Japan या अमेरिका के सहयोगी देश। अगर उन्होंने चाइना से सामान लेना बंद कर दिया तो भी चाइना की इकोनॉमी कोलैप्स कर जाएगी और चाइना बहुत ज्यादा कर्जे में फंस जाएगा। हालाँकि ये भी दिमाग में रख लीजिए, अगर ये देश चाइना से सामान नहीं खरीदते हैं तो इनकी इकोनॉमी को भी भारी नुकसान होगा, लेकिन ज्यादा नुकसान चाइना को ही होगा। और ये भी दिमाग में रख लीजिए, ये वार वार जमीन का जो विवाद दिखाई देता है ये कुछ नहीं होता है। टोटल दुनिया में जो लड़ाई चल रही है वो इकोनॉमी को ताकतवर बनाने के लिए चल रही है, चाहे वो क्रूड ऑयल के माध्यम से हो, चाहे वो हथियार बेचकर हो। और चाइना जो है वो हथियार भी नहीं बेचता, क्रूड ऑयल भी नहीं बेचता, इसलिए चाइना चाहता है कि लड़ाई ना हो। रूस और अमेरिका क्रूड ऑयल भी बेचते हैं और हथियार भी बेचते हैं, इसलिए ये दोनों चाहते हैं कि दुनिया में लड़ाई का माहौल बना हुआ रहे। तो चाइना आसानी से ईरान का साथ नहीं देगा, पीछे से मदद करेगा। आपने यूक्रेन वार में देख लिया होगा, चाइना ने रूस की मदद नहीं की, कोई भी हथियार रूस को नहीं दिया।
चाइना से ज़्यादा रूस की मदद इंडिया ने की, ज़्यादा तेल खरीद के। तो चाइना साथ नहीं देने वाला ईरान का। रूस जो है वो साथ देगा ईरान का पीछे से, फ्रंट में नहीं आएगा लड़ने के लिए। इसलिए ईरान आसानी से इजराइल पे अटैक करने की नहीं सोचेगा। और थर्ड वर्ल्ड वार हुई तो दुनिया की कंडीशन बहुत खराब हो जाएगी, खाना मिलना मुश्किल हो जाएगा। धन्यवाद।